Hi guys, myself Seema Shaljanan. Thanks to come to my channel Sci Basics. In this video I will discuss about to study working principle of simple light microscope. बच्चों अगर सिलेबस की बात की जाए तो ये BSc second year 3rdsemester का ZOOLOGY PRACTICAL के सीरीज़ के नाम से मैंने स्टार्ट कर दिया है। जब भी आप मूव करें तो प्लेलिस्ट के थ्रू मूव करें, क्योंकि ये बीएससी और एमएससी दोनों के लिए ये चैनल है। तो मैंने प्लेलिस्ट में मेंशन कर देती हूँ मैं कि ये फर्स्ट ईयर है या सेकेंड ईयर है या थर्ड ईयर है या फिर कौन सा सेमेस्टर है। तो ये प्लेलिस्ट होगा BSc second year 3rdsemester ZOOLOGY PRACTICAL के नाम से। पेपर आपका सेकेंड पेपर है, थ्योरी का ऑलरेडी एग्जामिनेशन हो चुका है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इस पेपर के लिए आपको ZOOLOGY PRACTICAL की कॉपी लेनी है, फाइल नहीं लेनी है। जो, जो धागे वाली फाइल होती है वो नहीं लेनी है, PRACTICAL कॉपी लेनी है। और इसमें वन बाय वन मैं जैसे जैसे डिटेल वीडियो अपलोड करती जाऊंगी तो एक एक एक्सपेरिमेंट आपको राइट डाउन करना है, अच्छे से सुनना है, समझना है, ताकि अगर एक्सटर्नल आपसे उससे क्वेश्चन पूछे तो आप अच्छे से उनको आंसर कर सकिए। तो इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, to study working principle of simple light microscope. ये आपका फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है। ZOOLOGY PRACTICAL कॉपी के लिए कुछ फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, जैसे कि आपको राइट साइड पहले डेट लिखना होगा, फिर पेज नंबर जैसे कि ये वन मैंने लिख दिया है, कौन सा एक्सपेरिमेंट नंबर ये वन है, कौन सा किस चीज़ के बारे में है, नेम क्या है, तो माइक्रोस्कोप के बारे में है। तो सबसे पहले ये आप कुछ फॉर्मेलिटीज़ पूरी करिएगा, उसके बाद ही आप कॉपी में राइट डाउन करिएगा। सबसे फर्स्ट, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट हमें क्या देखना है, to study working principle of simple light microscope. तो कमेंट पेपर पे आपको लिखना है पेन से, अच्छे से सुंदर राइटिंग में आप स्टार्ट करिएगा लिखना। क्या लिखना है देखिए, simple light microscope is also known as dissecting microscope. इसे हम डिसेक्टिंग माइक्रोस्कोप के नाम से भी जानते हैं। It is used in the morphological studies during dissection of animals. जब भी हम डिसेक्टिंग माइक्रोस्कोप बोल रहे हैं तो इसका यूज़ कैसे हो सकता है, तो मॉर्फोलॉजिकल स्टडीज। मॉर्फोलॉजी क्या होता है, किसी भी चीज़ का जो आप देख के बता सकते हैं, मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर, ठीक है। तो मॉर्फोलॉजिकल स्टडीज़ ड्यूरिंग डिसेक्शन, जब किसी एनिमल का आप डिसेक्शन करते हैं तो आप उसका मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर इस माइक्रोस्कोप के थ्रू देखकर बता सकते हैं। It has small resolving power of about 0.01 M M. इसके पास बहुत ही छोटा रिजॉल्विंग पावर, पावर होता है किसका, सिंपल लाइट माइक्रोस्कोप का, 0.01 M M and can be used for only superficial observations of the object. बहुत ज़्यादा डिटेल में आप नहीं देख पाएंगे। जो सुपरफिशियल ऑब्जर्वेशन होता है, सुपरफिशियली मतलब, अ, बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाके आप उसका स्टडी नहीं कर पाइएगा, सुपरफिशियली नॉलेज आप गेन कर सकते हैं इस माइक्रोस्कोप के हेल्प से, ठीक है। इस माइक्रोस्कोप का वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है, तो working principle of all microscope is magnification. जितने भी माइक्रोस्कोप है उसका वर्किंग प्रिंसिपल मैग्निफिकेशन पे डिपेंड करता है। Based on the relative position of the object from the lens, different positions and magnification of image can be achieved. ये मैग्निफिकेशन क्या चीज़ पे बेस्ड होते हैं? तो relative position of the object, object के relative position from lens, lens से कितनी दूरी पर है, different positions and magnification of image, और इमेज कितने डिस्टेंस पे बन रहा है इस पे डिपेंड करता है। स्ट्रक्चर की बात करें, इसका स्ट्रक्चर में क्या-क्या होता है? It has basal metal platform and short limb which can be vertically moved by a rock. कैसा होता है अभी हम डायग्राम के हेल्प से भी देखेंगे। A mirror is fixed below for the light adjustment. A folding arm holding a magnifying lens is attached on the limb. ठीक है, ये कुछ पॉइंट्स आपको लिखने हैं स्ट्रक्चर में। Folding of arm allows its horizontal movement. इसके बाद आप हेडिंग दीजिएगा, नेक्स्ट हेडिंग, मैंने पेज चेंज किया है तो आपको पेज नंबर टू लिखना है। यूज़, यूज़ क्या है इस माइक्रोस्कोप का? These microscopes are primarily used for the observation of minute particles which can not be observed with the naked eyes. जिस पार्टिकल को, जो बहुत ही माइन्यूट पार्टिकल को हम इस माइक्रोस्कोप के हेल्प से देख सकते हैं, जिसे हम नेकेड आई से नहीं देख पाते हैं। Mainly used for the morphological studies of dissecting animals. जैसा कि मैंने पहले भी बताया इंट्रोडक्शन में, मेनली इसको क्या चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, तो morphological studies of dissecting animals के लिए। ठीक है, तो ये दो पेज में ही आपका इसके वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में मैंने बताया है। उसके बाद आप लेफ्ट साइड जो वाइट पेपर है उस पर ये वाला डायग्राम आप अच्छे से बना दीजिएगा, डिटेल डायग्राम। ठीक है, इसमें आपको क्या-क्या दिख रहा है, देखिए ये है आपका ऑक्यूलर और आई पीस, ये वाला पोर्शन। उसके बाद है आपका लेंस ट्यूब, उसके बाद है ऑब्जेक्टिव रिजॉल्वर, ये है आपका ऑब्जेक्टिव रिजॉल्वर। उसके बाद ऑब्जेक्टिव लेंस, आप चाहें तो इसको जूम भी कर सकते हैं, जूम करके और डिटेल अच्छे से इसका डायग्राम देख सकते हैं। ये है आपका क्रॉस टेबल, देन कंडेंसर। उसके बाद आइए देखते हैं नीचे डायफ्राम और बेस, और नीचे आपको लिखना है सिंपल लाइट माइक्रोस्कोप। इस तरह से आपको शो हो रहा होगा। ठीक है, तो इस तरह से वन बाय वन अपने PRACTICAL कॉपी में आपको लिखना है। तो अगर आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन पसंद आता हो तो please like share and subscribe जरूर कर दीजिएगा, और अपने दोस्तों में भी अगर उनको भी इस तरह का, अ, कंटेंट चाहिए तो आप इस चैनल का लिंक दे सकते हैं, शेयर कर सकते हैं इस लिंक को। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।